तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। और आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं IIT-JEE 20th of JULY 2021 यानी जेईई मेन का क्वेश्चन पेपर 20 जुलाई 2021 शिफ्ट 1 के कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस की मैं बात करूंगा। और पहले ही सवाल क्या कहता है जरा सुनिएगा। All possible words with और without meaning using all the letters of the word examination. Examination शब्द से जितने टोटल शब्द बन सकते हैं विद और विदाउट मीनिंग, उसमें उसने पूछा है find the probability that M appears at the fourth position. M जो है एग्जामिनेशन शब्द में एम जो है वो फोर्थ पोजीशन पर दिखे, इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। मेरी बात सुनिएगा। देखिए प्रोबेबिलिटी होती है favourable outcome divided by total number of outcomes. तो पहले फेवरेबल निकाल लेते हैं, और फेवरेबल वो शब्द होंगे एग्जामिनेशन में से, एग्जामिनेशन शब्द में से फेवरेबल वो होंगे जिसमें एम जो है वो फोर्थ पोजीशन पर बैठा होगा। और ध्यान से अगर आप देखें ना तो एम फोर्थ पोजीशन पर ही बैठा हुआ है, तो एम की शिफ्टिंग तो नहीं होगी, बाकी सभी लोगों की शिफ्टिंग हो जाएगी। तो 1 2 3 मैं फेवरेबल आउटकम्स निकाल रहा हूं, फेवरेबल, तो क्या हो जाएगा, ये फोर्थ पोजीशन पर है, ये नहीं खिसकेगा, ये फेविकोल चिपक गया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय, रिपीटिशन हो रहा है जी, दो ए दो बार, आई दो बार, एन दो बार, 2 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल, तो ये तो हो गई फेवरेबल आउटकम। अच्छा, प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए favourable outcome divided by total outcome. Total outcome क्या है कि इस शब्द से टोटल शब्द कितने बनेंगे, इस शब्द से टोटल शब्द कितने बनेंगे, अनकंडीशनल। तो टोटल कितने हैं भाई, एम को छोड़ के 10 हुए थे, टोटल कितने हो गए 11, तो क्या हो जाएगा 11 factorial divided by 2 factorial 2 factorial 2 factorial, ये कट जाएगा और 10 by 11, 10 factorial by 11 factorial हो जाएगा 10 factorial by 11 into 10 factorial. 1 by 11 is the probability जब एम जो है वो फोर्थ पोजीशन पर होगा, 1 बाई 11, 1 बाई 11। तो उम्मीद करता हूं ये सवाल आपको जरूर समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो चलिए अपना अगला सवाल देखते हैं। और अगला सवाल ये कह रहा है कि एक क्रिकेट टीम है 15 प्लेयर्स की, 15 प्लेयर्स की एक क्रिकेट टीम है, सुनते रहिएगा बात को, जिसके अंदर 6 बैट्समैन हैं, 7 बॉलर हैं, 2 विकेट कीपर हैं।
छह और सात तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह खिलाड़ियों की क्रिकेट टीम है, मतलब पंद्रह खिलाड़ियां, खिलाड़ी जो हैं वो हैं क्रिकेट टीम में, छह बैट्समैन हैं, सात बॉलर हैं और दो विकेट कीपर हैं। Then the number of ways in which cricket team formed with at least, एक क्रिकेट टीम फॉर्म करनी है, ग्यारह की होती है क्रिकेट टीम, इलेवन मेंबर्स की होती है। अब कुछ कंडीशंस दी गई हैं, एटलीस्ट की बात करी गई है, eleven members to be choose, जिसमें से एटलीस्ट चार बैट्समैन चाहिए, पांच बॉलर चाहिए और एक विकेट कीपर चाहिए, यानी कि ये कम से कम चाहिए ही चाहिए। और आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं कि टोटल नंबर ऑफ वेज कितने होंगे, 567 होंगे, 525 होंगे, ऑप्शन सी 462 होगा, ऑप्शन डी 777 होगा। मैं दोबारा रिपीट करता हूं क्वेश्चन। आपको 15 खिलाड़ी दे, दे दिए गए हैं और उन 15 खिलाड़ियों में से 6 बैट्समैन हैं, 7 बॉलर हैं, 2 विकेट कीपर हैं। अब आपसे कहा गया कि 11 खिलाड़ी चुनने के कितने तरीके होंगे। दोबारा सुनिए, 11 खिलाड़ी चुनने के कितने तरीके होंगे। 11 to be selected from 15 in such a manner that there should be at least four bowler, four batsman, five bowler and 1 wicket keeper. ये बात उन्होंने स्पष्ट कर दी। तो जरा मेरी बात सुनिए भाई, batsman, bowler, wicket keeper, total 11। देखिए अगर बैट्समैन आपने मान लीजिए 4 ही खिलाए, 5 आपने बॉलर ले लिए, कम से कम 4 बैट्समैन चाहिए तो आपने 4 ही लिया, लोअर लेवल, कम से कम 5 बॉलर चाहिए आपने 5 ही लिया। विकेट कीपर आपको कितने लेने पड़ेंगे, 4 5 9 2 लेने पड़ेंगे, हो गया टोटल 11। एक तरीका तो ये हुआ। अब एक तरीका यह है कि विकेट कीपर 2 होंगे तो <clears throat> ये कम से कम 5 हो सकते हैं, ठीक है जी। तो अब ऐसे समझ लो जैसे 4 बैट्समैन हो गए, मान लो बैट्समैन 5 हो गए। अब जब बैट्समैन 5 हो गए तो इनमें से किसी एक को कम होना पड़ेगा 11 होने के लिए। अच्छा बॉलर तो कम से कम 5 रहेंगे तो 5 5 10, विकेट कीपर एक रहेगा इस टाइम पर, ठीक है। अब ये बॉलर जो हैं ये 5 से ज्यादा 6 भी हो सकते हैं, तो जब ये 6 रहेंगे तो ये मिनिमम एक रहेगा 7 और ये हो जाएगा 4। इसके अलावा कोई तरीका हमारे पास नहीं, कोई इसके पास हमारे पास तरीका नहीं, ठीक है जी। तो ये 3 तरीके निकल के आए, 4 बैट्समैन लोगे, 5 बॉलर, 2 विकेट कीपर, 5 बैट्समैन, 5 ही बॉलर, 1 विकेट कीपर, या फिर 4 बैट्समैन, 6 बॉलर और 1 विकेट कीपर। अब जरा सुनिएगा कैसे करेंगे।
भाई चार बैट्समैन आपने कितने में से चुने हैं? छह में से चुने हैं, तो यह आ जाएगा सिक्स सी फोर इंटू पांच बॉलर सात में से सुने, चुने हैं, सेवन सी फाइव इंटू दो बॉलर, दो विकेट कीपर दो में से चुने हैं, टू सी टू। एक तो ये तरीका होगा या ये तरीका है, छह में से पांच batsman six C five into सात बॉलर में से पांच bowler seven C five into दो विकेट कीपर में से एक wicket keeper two C one. या फिर ऐसा होगा कि छह बैट्समैन में से चार सिक्स सी फोर इंटू सात बॉलर में से छह सेवन सी सिक्स इंटू दो विकेट कीपर में से एक टू सी वन। अब चलिए इसे कैलकुलेट करके देख लेते हैं कितना आएगा। तो सिक्स सी फोर हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा भाई, सिक्स सी फोर हो जाएगा six factorial by four factorial into two factorial, seven C five हो जाएगा seven factorial two factorial five factorial, two C two हो जाएगा वन, तो छोड़ दीजिएगा, प्लस सिक्स सी फाइव हो जाएगा six factorial five factorial, seven C five हो जाएगा seven factorial two factorial five factorial, two C one is two, plus six C four यहां कैलकुलेट कर लेते हैं, सिक्स सी फोर हो जाएगा six factorial by four factorial into two factorial, seven C six is same है seven C one is seven, two C one is same as two. ये कितना हो रहा है भाई, फोर फैक्टोरियल सिक्स फैक्टोरियल ये आ रहा है thirty, thirty by two fifteen, fifteen seven one zero five, one zero five into two, two hundred and ten, तो लास्ट वाला तो टू हंड्रेड एंड टेन आ रहा है, प्लस दो सौ दस। चलिए अभी ना देख लेते हैं, तो ये कितना आ रहा है भाई, फोर से थर्टी टू फिफ्टीन, फिफ्टीन तो ये हो गया, अच्छा ये कितना हो गया फोर्टी टू हो गया, ये कितना हो गया ट्वेंटी वन हो गया, fifteen one fifteen five carry one thirty thirty one, तीन सौ पंद्रह ये हो गया, दो सौ दस वो हो गया। अच्छा और देख लेते हैं, अच्छा ये देख लेते हैं, फाइव फैक्टोरियल ये तो हो गया फाइव, सिक्स, फाइव फैक्टोरियल ये हो गया forty two by twenty one, तो वन ट्वेंटी सिक्स ये हो गया। एक बार दोबारा देखें, इंटू टू इंटू टू हो रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा फाइव टू फाइव प्लस ये हो जाएगा टू फिफ्टी टू, तो ये हो जाएगा seven seven seven, seven seventy seven. तो इसका आंसर जो है वो आपका आ जाएगा सेवन सेवेंटी सेवन। ठीक है, डिफिकल्टी तो कुछ भी नहीं थी, छोटी सी कैलकुलेशन थी। अब चार नंबर पाने के लिए छोटी सी कैलकुलेशन इतना तो करना पड़ता है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो चलिए अपना अगला सवाल देखते हैं, और शानदार ये सवाल था, tangent drawn at point P to parabola y square is equal to two x. एक पैराबोला दिया हुआ है और उस पैराबोला पर एक पॉइंट है टू कॉमा टू, उस पर एक टेंजेंट है। आगे बढ़ें, Cut the x axis at point Q, वही टेंजेंट एक्स एक्सिस को कट कर रही है पॉइंट क्यू पर। और आगे बढ़ते हैं, and normal drawn at point P, उसी पॉइंट से जो टेंजेंट थी वो एक्स एक्सिस को कट करती है और उसी पॉइंट से एक नॉर्मल भी है, कट दी पैराबोला अगेन, और वो नॉर्मल पैराबोला को दोबारा कट कर रहा है पॉइंट आर पर। तो ये बताइए ट्रायंगल पी क्यू आर का एरिया कितना होगा। जरा बात सुनिए, ये हमारा पैराबोला है, ऑब्वियसली ऐसा बनेगा, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ मुंह फाड़ेगा। अब इस पर एक पॉइंट है पी टू कॉमा टू, तो इससे पास करने वाली टेंजेंट जो है, टी टेंजेंट कह लीजिए, वो एक्स एक्सिस को कट करती है एट पॉइंट क्यू। तो पॉइंट क्यू के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो समथिंग कॉमा जीरो हो जाएंगे, ठीक है। अब सेम पॉइंट से एक नॉर्मल जाएगा और वो नॉर्मल जो है वो पैराबोला को दोबारा कट कर रहा है एट पॉइंट क्यू, हाँ एट पॉइंट आर। अब ट्राइंगल पी क्यू आर का एरिया निकालने के लिए आपको पी क्यू आर तीनों के कोऑर्डिनेट चाहिए। अभी तो सिर्फ इसके पता है, इसके और इसके चाहिए, तो इन दोनों की इक्वेशंस निकाल लो। भाई इसकी इक्वेशन निकालोगे तो उसमें एक्स जीरो रख देना, वाई आ जाएगा। इसकी इक्वेशन निकालोगे तो ये और पैराबोला का इंटरसेक्शन कर देना, ये वाला पॉइंट आ जाएगा। सबसे इजीएस्ट तरीका तो यही कहता है। तो भैया स्लोप निकाल लो, पॉइंट तो पता है नॉर्मल का भी और टेंजेंट का भी, स्लोप निकाल लो टेंजेंट की पहले। तो वाई स्क्वायर दिया हुआ है टू एक्स, डिफ्रेंशिएट कर दो, टू वाई वाई डैश बराबर आ जाएगा टू एक्स के, टू से आ, हाँ हाँ सिर्फ टू के डिफ्रेंशिएट किया, टू से टू गया तो वाई डैश बराबर आ जाएगा वन अपॉन वाई के। और इस पॉइंट पर निकालनी है, इस पॉइंट पर निकालनी है स्लोप, स्लोप ऑफ टेंजेंट है ना, इसी पॉइंट पर निकालनी है ना, तो वाई को रख दो टू, तो वाई को टू रखोगे तो वाई डैश आ जाएगा वन बाई टू, तो इसकी स्लोप तो आ रही है one by two M one, तो इसकी स्लोप को अगर एम टू कहोगे तो आ जाएगी माइनस का टू। अब टेंजेंट की इक्वेशन हो जाएगी y, पॉइंट यही रहेगा, y minus y one is equal to slope times x minus x one, तो ये आ जाएगा two y minus four is equal to x minus two, तो ये हो जाएगा two y minus x minus two is equal to zero, या कह लो x plus two minus two y is equal to zero, कुछ भी कह लो, इसकी इक्वेशन को कह लो x plus two minus two y is equal to zero. यहां पर y तो जीरो है, y को जीरो उठा के रख दो तो x की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू, तो ये कोऑर्डिनेट पता लग गया minus two comma zero. Normal की इक्वेशन निकाल लो, तो नॉर्मल की इक्वेशन निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पॉइंट यही रहेगा y minus y one is equal to slope, slope of the normal is minus two, as they are perpendicular then the slope of the tangent is one by two, तो माइनस टू हो जाएगी x माइनस टू, तो y माइनस टू बराबर हो जाएगा माइनस का टू एक्स प्लस फोर के, तो यहां से y plus two x minus six is equal to zero आ जाएगी।
ये आ जाएगी। अब इसमें ये इक्वेशन नॉर्मल की, अब नॉर्मल दोबारा पैराबोला से मिला है, पैराबोला की इक्वेशन ये, आपस में रिजोल्व कर दो तो जहाँ टू एक्स से उठा के वाई स्क्वायर रख दो तो ये ऊपर वाली इक्वेशन बन जाएगी y square plus y minus six is equal to zero, तो ये हो जाएगा y square plus three y minus two y minus six is equal to zero, तो y y plus three minus two y plus three, यहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी is equal to zero, y की वैल्यू आ जाएगी टू कॉमा माइनस थ्री। तो जो नॉर्मल है वो दो जगह वाई को कट कर रहा होगा, एक बार टू पर और एक बार माइनस थ्री पर। तो नॉर्मल टू पर कट कर रहा है वाई को, ये तो आ चुका, तो इसका मतलब यहाँ माइनस थ्री है वाई। वाई अगर माइनस थ्री है, वाई अगर माइनस थ्री है, वाई अगर माइनस थ्री है, इसमें या इसमें कहीं भी डाल दो, माइनस थ्री का square nine by two, x है नाइन बाई टू, ये पॉइंट भी आ गया। दो इक्वेशंस को सॉल्व करना इतना तो जानते ही होंगे। अब जरा एरिया निकाल लीजिए, तो एरिया हो जाएगा half x one y one one, तो two two one minus two zero one nine by two minus three one, ऐसे निकलता है यूजिंग डिटर्मिनेंट्स। भैया are to में एक जीरो है, are to के लोग एक्सपेंड कर दो तो हाफ तो बाहर रहेगा। चलिए एक्सपेंड करते हैं। पहले ये एलिमेंट ए टू वन है तो ऑड है तो नेगेटिव आएगा तो टू टाइम्स हो जाएगा, तो ये छिपेगा ये छिपेगा तो कितना आ जाएगा टू प्लस थ्री फाइव आ जाएगा। ये जीरो है, ये नेगेटिव का हो जाएगा, नेगेटिव का वन, ये छिपेगा और ये छिपेगा तो कितना आ जाएगा माइनस का सिक्स माइनस का नाइन माइनस का फिफ्टीन, तो fifteen plus ten twenty five by two, twenty five by two, twenty five by two, twenty five by two, twenty five by two square units will be the area of the triangle P Q R. तो उम्मीद करता हूं बात आपको समझ में आई होगी, सरल बात थी, बिल्कुल सरल बात थी। बढ़ेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। तो चलिए अपना अगला सवाल देखते हैं, और अगला सवाल ये कह रहा है कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर 256, एक्स की पावर 256 का कोफिशिएंट बताना। इक्वेशन दी हुई है वन माइनस एक्स की पावर 101 और इसकी पावर 100। सबसे पहले तो आप ये बात समझिए कि इसे आप वन माइनस एक्स की पावर 100 और x square plus x plus one as it is की पावर 100, एक्स्ट्रा वन माइनस एक्स ये रहा, ऐसे लिख सकते हैं। एक बात तो ये समझिए। अच्छा, अब दूसरी बात ये समझिए, इसकी पावर 100, इसकी पावर 100, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे और ये a cube minus b cube यानी वन माइनस एक्स क्यूब है, साफ साफ दिख रहा है।
तो वन माइनस एक्स ये हो जाएगा वन माइनस एक्स क्यूब की पावर हंड्रेड। अब ये वन माइनस एक्स क्यूब के हंड्रेड इससे दो बार बढ़ेगा, तो एक बार तो वन टाइम बढ़ेगा तो वन माइनस एक्स क्यूब की पावर हंड्रेड ही रहेगा, एक बार minus x times one minus x cube की पावर हंड्रेड होगा। अब इस एक्सपेंशन में x की पावर 256 बताना है, तो भैया इसमें तो x की पावर 256 आ नहीं सकती क्योंकि इसमें तो x, इस एक्सपेंशन में तो थ्री के मल्टीपल आएंगे, थ्री का मल्टीपल 255 तो जरूर है, 256 तो नहीं है, क्योंकि three eight three five, eighty five times two fifty five तो है, टू फिफ्टी सिक्स, टू फिफ्टी सिक्स तो नहीं है। तो इसमें तो x की पावर 256 आपको नहीं मिलने वाला, यहां मिलने वाला है। यहां कैसे मिलेगा? यहां पर थ्री का मल्टीपल 255 तो मिलेगा, और जो 255 मिलेगा उसमें एक x मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 256 हो जाएगा कोएफिशिएंट। इसमें भी थ्री के मल्टीपल मिलेंगे तो थ्री के मल्टीपल 255 तो मिलेगा, लेकिन x भी तो मल्टीप्लाई हो रहा है तो 256 भी तो मिल जाएगा इसमें। तो इस वाली एक्सपेंशन की जनरल टर्म लिख दो, तो इसकी जनरल टर्म हो जाएगी एनसीआर, तो हंड्रेड सी आर पहले वाले की पावर छोड़ दो क्योंकि पहले वाले की पावर पहला तो वन है, दूसरे की पावर आर, अच्छा माइनस एक्स मल्टीप्लाई है इससे। अब आप एक बात बताओ, अगर मैं आर को 85 रख दूं तो 85 इंटू थ्री कितना हो जाएगा 255, 255 x की पावर आ जाएगी, और x की पावर 255 में अगर माइनस का x मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, x की पावर 256 हो जाएगी, वही तो चाहिए। तो यहां पर r की वैल्यू को आप उठा के कितना रख दो, 85 रख दो। कैसे आया 85, दोबारा सुन लो भाई, आपको x की पावर 256 चाहिए, थ्री का कितना मल्टीपल 256 के करीब है, 256 को डिवाइड दे, करके देख लो, रिमाइंडर आ जाएगा आपका। और जब रिमाइंडर आ जाएगा आपका तो उसे घटाने जोड़ने से आपको पता लग जाएगा 256 से सबसे छोटे नंबर जो है वो कौन सा है जो थ्री से कंप्लीटली डिविजिबल है, वो 255 है। तो वो कितने टाइम्स है थ्री के, वो 85 टाइम्स है, तो थ्री के टाइम्स पावर की पावर मल्टीप्लाई होती है ना, तो ए आर को 85 होना पड़ेगा। तो आर को 85 रख दो, तो minus x into hundred C eighty five minus x की पावर वही हो जाएगा, कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी फाइव हो जाएगा। अब आप देख रहे हो कि ये बाहर आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे और x की पावर कितना हो जाएगा 256। तो x की पावर 256 का कोएफिशिएंट पूछा था तो hundred C eighty five, hundred C eighty five and hundred C eighty five is same as hundred C fifteen. तो अगर ऑप्शन हंड्रेड सी फिफ्टीन था या हंड्रेड सी एटी फाइव था, दोनों ऑप्शन जो है वो आपके करेक्ट होंगे। तो उम्मीद करता हूं ये बात आपको जरूर समझ में आई होगी। और इसमें कोएफिशिएंट नहीं आएगा क्योंकि इसमें 255 आएगा, 256 नहीं आएगा, आपको 256 का चाहिए। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। लिखिए और लिख के डन करिए अगर करना तो।
तो चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन ये कह रहा है the mean of six numbers is 6.5 and its variance is 10.25। छह नंबर दिए हुए हैं और उन छह नंबरों का मीन, नंबर्स का जो मीन है that is 6.5 and the variance is 10.25। If four numbers are ये और ये बताइए बाकी दो क्या होंगे। देखिए मीन निकाल लो तो two plus four plus five plus seven plus वो दो नंबर मान लो एक्स प्लस वाई, तो कितना दिया हुआ है सिक्स, डिवाइडेड बाय कितने नंबर हो गए ये सिक्स, सिक्स पॉइंट फाइव दिया हुआ है। मीन कैसे निकाला, sum of numbers divided by six दिया हुआ है सिक्स पॉइंट फाइव, तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा छः ग्यारह अठारह, अठारह eighteen plus x plus y is equal to कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, तो यहां से एक्स प्लस वाई कितना जाएगा ट्वेंटी वन। तो वो जो दो नंबर आएंगे उनका सम ट्वेंटी वन होगा, इनका सम तो बीस हो रहा है, इनका सम तेईस हो रहा है, तो दो तो ये पहले कट के बचे दो, फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी तो आ गई। वेरिएंस की बात कर रहा है, देखिए वेरिएंस का फॉर्मूला निकाल लेते हैं। तो वेरिएंस का फॉर्मूला होता है, वेरिएंस है 2.25 का फॉर्मूला होता है summation of x square by n minus mean का स्क्वायर, ऐसा होता है फॉर्मूला। तो summation of X I square, तो हर ऑब्जर्वेशन के स्क्वायर का सम, तो ये हो जाएगा 10.25 इज इक्वल टू हर ऑब्जर्वेशन के स्क्वायर का सम, तो हर ऑब्जर्वेशन का स्क्वायर कर लो, तो ये हो जाएगा 4, ये हो जाएगा 16, ये हो जाएगा 25, ये हो जाएगा 49, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा y square, divided by 6 minus mean का स्क्वायर। अच्छा मीन का स्क्वायर क्या है, 6.5 का स्क्वायर, मीन 6.5 है। तो पहले तो 10.25 को लिख दो 1025 by 100 is equal to minus six point five का होल स्क्वायर लेफ्ट में आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो प्लस वो लिख लो कितना 6.5 बोले तो 65 बाई 10 का whole square is equal to ये कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा 4 और 16 20, 20 और 20 40, 40 और 40 80, 80 और 94, 94 x square y square, 94 plus x square plus y square divided by number of observation 6। भाई ये thirteen five, five thirteen five two, ये हो जाएगा twenty five four twenty five four one forty one, तो ये हो जाएगा आपका forty one by four plus one sixty nine by four into six is equal to ninety four x square plus y square. ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका 41 प्लस 169 हो जाएगा आपका nine one zero six four zero one four one two, two hundred and ten by four into six, तो ये हो जाएगा टू टू थ्री, टू से ये चला जाएगा two one zero five, one zero five into three हो जाएगा three hundred and fifteen minus ninety four is equal to x square plus y square. तो यहां से x square plus y square आपका आ जाएगा वन और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी टू, ये आ जाएगा भाई। तो वो दोनों का सम इक्कीस होना चाहिए और दोनों के स्क्वायर्स का सम टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन होना चाहिए, दोनों के स्क्वायर्स का सम। तो फिर ये वाला ऑप्शन सही होगा क्योंकि इनके स्क्वायर्स के सम का लास्ट डिजिट तो पांच हो जाएगा ना, कितना हो जाएगा one nine nine eighty one, one forty four का फोर, वन फोर फाइव, हाँ तो वन ट्वेंटी वन तो यहाँ आएगा भाई। सौ और एक सौ इक्कीस हो गया दो सौ इक्कीस, तो जो नंबर्स आएंगे आपके वो क्या क्या आएंगे, टेन और इलेवन। कैलकुलेशंस तो थी लेकिन नंबर भी तो थे, ठीक है जी, लिखिएगा, लिख के डन करिएगा। तो चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन क्वाड्रेटिक से आया था, थोड़ा सा तड़का इसमें क्वाड्रेटिक में लगा हुआ है क्यूब रूट ऑफ यूनिटी का। तो पहले सवाल पढ़ देता हूं और एक बार क्यूब रूट ऑफ यूनिटी की छोटी सी बात बता देता हूं। If the roots of the quadratic equation x square plus 3 raised to the power 1 by 4 x plus 3 raised to the power 1 by 2 is equal to 0 are alpha and beta, then the value of this. तो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के बारे में चंद बातें बता देता हूं, वैसे तो आपको पता होना चाहिए कि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी होती है वन की पावर वन बाई थ्री, इसे x मान लिया तो x की power three minus one is equal to zero, तो ये हो जाएगा x minus one x square plus x plus one is equal to zero. यहां से x की वैल्यू एक तो वन आ जाएगी और एक x की वैल्यू आ जाएगी minus one plus minus under root b square minus four a c यानी माइनस थ्री बाई टू। तो एक तो रूट होता है वन और यहां पर दो रूट आ रहे हैं तो एक को ओमेगा और एक को ओमेगा स्क्वायर कह देते हैं। This is cube root of unity. तो जब मैंने इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व किया तो x आया माइनस बी यानी माइनस थ्री की power one by four plus minus under root b square, b square बोले तो थ्री की पावर वन बाई फोर का square minus four into a यानी वन इंटू सी यानी थ्री की power one by two divided by two.
भाई यहां से x हो जाएगा माइनस थ्री की power one by four plus minus under root के अंदर ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री की power one by two minus four into three की power one by two by two. Three की पावर वन बाई टू बाहर आएगा तो वन बाई टू एक और लगेगा क्योंकि रूट के बाहर आ रहा है, तो थ्री की पावर वन बाई फोर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा माइनस थ्री की power one by four plus minus three की पावर वन बाई फोर, अंदर बचेगा थ्री की पावर वन बाई टू बाहर चला गया तो यहाँ बचा वन माइनस फोर बचा माइनस थ्री बाई टू। पूरे में से माइनस, पूरे में से थ्री की power one by four common ले रहे तो अंदर बचेगा minus one plus minus root minus three by two. तुम्हें ये बात उसके जैसी नजर आ रही होगी minus one plus minus root three by two के, यानी x की दो वैल्यूज आ रही हैं प्लस माइनस, तो एक ओमेगा है एक ओमेगा स्क्वायर है, तो एक तो हो जाएगा थ्री की power one by four omega और एक हो जाएगा थ्री की power one by four into omega square. छोटी छोटी बातें जिन्हें आपको ध्यान रखना ही होगा, और क्यूब रूट ऑफ यूनिटी तो बच्चा बच्चा जानता है, हटाई जा रही है बात। और अगर आप अभी तक क्यूब रूट ऑफ यूनिटी आपने नहीं पढ़ा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा क्यूब रूट ऑफ यूनिटी का, आप आराम से पढ़िए। तो यहां से दो वैल्यू आ रही है, एक तो थ्री की पावर वन बाई फोर आ रही है ओमेगा और एक आ रही है थ्री की पावर वन बाई फोर ही ओमेगा स्क्वायर। इसे मान लो आपने अल्फा मान लिया, इसे आपने बीटा मान लिया, भाई दो रूट्स अल्फा बीटा आ तो गए। उठा के यहां रखो अल्फा की पावर 96, इसकी पावर 96 हो जाएगा थ्री की पावर वन बाई फोर की पावर 96, तो हो जाएगा थ्री की पावर 24 ओमेगा की power 96 with in bracket alpha की पावर 12, तो 12 आएगा तो थ्री की पावर थ्री ओमेगा की पावर 12 माइनस वन प्लस बीटा की पावर 96, तो बीटा है ये, इसकी पावर 96 हो जाएगा थ्री की पावर 24 ओमेगा की पावर टू इंटू नाइन्टी सिक्स और विद इन ब्रैकेट आ जाएगा बीटा की पावर 12, इसकी पावर 12 हो जाएगा थ्री की पावर थ्री ओमेगा की पावर 24 माइनस वन। देखिए omega cube root of unity में फिर दो प्रॉपर्टीज होती हैं, one plus omega plus omega square zero होगा और ओमेगा क्यूब वन होगा। तो ये ओमेगा क्यूब लिखा हुआ है क्योंकि ये ओमेगा क्यूब की पावर कुछ लिखी हुई है, मान लो इसे ट्वेंटी वन थर्टी वन कुछ लिखा हुआ है, तो ये ओमेगा क्यूब की पावर लिखी हुई है, देखो ना थ्री का मल्टीपल है तो ये वन हो जाएगा, तो ये बचेगा थ्री की पावर ट्वेंटी फोर, थ्री की पावर ट्वेंटी फोर तो दोनों में से कॉमन ले ही लो, तो ये बचेगा थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन, फिर ये ओमेगा क्यूब ट्वेल्व वन हो जाएगा माइनस वन प्लस थ्री की पावर ट्वेंटी फोर कॉमन ले गए, ये फिर से थ्री का मल्टीपल है, फिर ये वन हो जाएगा तो अंदर बचेगा ट्वेंटी सेवन, फिर ये थ्री का मल्टीपल है, फिर ये माइनस वन, तो छब्बीस और छब्बीस बावन, तो ये हो जाएगा थ्री की power twenty four into fifty two.
ये ऑप्शन आपका जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। Cube root of unity quadratic equation में, कॉम्प्लेक्स नंबर्स में रोल प्ले करती है, कर रही है, समझ में आना चाहिए। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। और अगला सवाल ये कह रहा है number of integral terms in two raise to the power one by two plus five raise to the power one by six whole raise to the power one by twenty. इस एक्सपेंशन में कितने इंटीग्रल टर्म्स आएंगे, इंटीजर टर्म्स आएंगे। एक काम करते हैं, सबसे पहले इसकी जनरल टर्म लिख लेते हैं। तो वो हो जाएगा एनसीआर, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी सी आर, पहले की पावर एन माइनस आर, तो टू की पावर वन बाई टू की पावर एन माइनस आर, दूसरे की पावर आर, फाइव की पावर वन बाई सिक्स की पावर आर, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी टू सी आर, ये हो जाएगा टू की power n minus r by two. अच्छा एन तो दिया हुआ है वन ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा one twenty minus r by two, तो ये हो जाएगा sixty minus r by two, और ये हो जाएगा फाइव की पावर आर बाई सिक्स। अब जरा दिमाग लगाइए इंटीग्रल टर्म्स कैसे आएंगी। जब यहां टू आए तो टू कब आएगा, जब उसकी पावर इंटीजर होगी। पावर इंटीजर कब होगी, जब सिक्सटी में से जो माइनस हो रहा है आर बाई टू वो इंटीजर होगा। आर बाई टू इंटीजर कब होगा, जब are to का मल्टीपल होगा, मल्टीपल ऑफ टू। और फाइव इंटीजर कब आएगा, टर्म इंटीजर जब आएगी जब फाइव इंटीजर आएगा। फाइव इंटीजर कब आएगा, जब पावर इंटीजर आएगी। पावर इंटीजर कब आएगी, जब आर इंटीजर आएगा। तो मल्टीपल ऑफ सिक्स होना चाहिए। तो टू का पहाड़ा पढ़ो, सिक्स का पहाड़ा पढ़ो, दोनों में से सिक्स का पहाड़ा पढ़ लो, टू का तो उसके अंदर आ जाएगा। टू के पहाड़े में चार आएगा, छह के में नहीं आएगा। टू के पहाड़े में आठ आएगा टू की टेबल में, लेकिन सिक्स की टेबल में एट नहीं आएगा। लेकिन सिक्स की टेबल में जो आएगा वो टू की टेबल में भी आएगा, तो दोनों की कॉमन टेबल सिक्स की टेबल हो जाएगी। तो कैसे चलेगी भाई, आर यहां जीरो हो जाए तो चल सकता है, क्योंकि जीरो अगर हो गया तो zero by six zero five की पावर जीरो वन, तो integer zero by two zero sixty minus zero sixty two की पावर सिक्सटी इंटीजर, ये इंटीजर तो हो गया ना इंटीग्रल वैल्यू, तो आर जीरो हो सकता है। अब छह का पहाड़ा पढ़ दो, छह बारह अठारह, और ये सिलसिला कहां तक चल सकता है, ध्यान से देखो। अब सिक्सटी में से क्या सब्ट्रैक्ट हो सकता है, सिक्सटी तो सब्ट्रैक्ट होगा तभी तो जीरो आएगा, ठीक है जी। तो सिक्सटी कब आएगा, जब आर क्या आएगा वन ट्वेंटी। तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि ये चलते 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 वन ट्वेंटी तक ही जाए, क्योंकि आर जब मैक्सिमम वन ट्वेंटी हो जाएगा तो one twenty by two sixty, sixty minus sixty क्या हो जाएगा, जीरो, सबसे छोटा इंटीजर जीरो है तो जीरो आ सकता है।
आप ये मत समझिएगा 126 भी हो सकता है, क्योंकि फिर 60 माइनस सिक्सटी वन हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, 2 की पावर माइनस वन हो जाएगा, वन बाई टू, इंटीजर नहीं हो पाएगा। तो r की वैल्यू 0 से लेकर 120 तक जा सकती है। तो 6 से 20 वैल्यू तो ये और एक ये, 21 टर्म्स ऐसी हो सकती हैं जो इंटीजर होंगी, 21 टर्म्स ऐसी हो सकती हैं, 21 टर्म्स विल बी देयर। तो उम्मीद करता हूं ये बात आपको फिर से जो है वो समझ में आई होगी। बढ़ेंगे अपने अगले सवाल की तरफ और देखते हैं अगला सवाल क्या कहता है। आइए तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन जो है वो थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री से आया था। बेहद सरल ये सवाल है, बेहद सरल, क्या एकदम फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? देखिए ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि इफ द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, दो लाइंस दी हुई हैं, line this and this is 9, तो अल्फा की वैल्यू बताइए। देखिए पहली बात तो लाइंस स्क्यू लाइन से पैरेलल लाइंस नहीं है, रेशियो जो है वो बराबर नहीं है, minus two by minus two is one and one by three, ठीक है, लाइंस स्क्यू लाइंस है। अब स्क्यू लाइंस की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है R one minus R two का dot B one vector cross B two vector, माफी चाहूंगा A one minus A two, position vectors, A one minus A two vectors dot B one cross B two upon magnitude of B one cross B two. तो सबसे पहले B one cross A two minus A one निकाल लो, A one minus A two, A two minus A one, जो मन चाहे आप कह लीजिए। तो जब आप A one minus A two vector निकालेंगे तो क्या आएगा, यह आ जाएगा alpha plus four I cap, two J cap, और ये हो जाएगा थ्री के कैप, ठीक है। अब B one cross B two और निकाल लेते हैं, B one cross B two vector हो जाएगा I cap J cap K cap, one minus two two, जो डायरेक्शन दिखाते हैं वो होते हैं वन माइनस टू और टू, डायरेक्शन वेक्टर्स हैं, थ्री माइनस टू माइनस टू, तो B one cross B two हो जाएगा भाई four plus four eight I cap minus J cap times minus two minus six minus eight plus eight J cap और लास्ट में आएगा के, तो minus two plus six four K cap, यह जाएगा B one cross B two. अब ऊपर आएगा A one minus A two vector का डॉट, तो इन दोनों का डॉट कर दो तो ये हो जाएगा, अच्छा मैग्नीट्यूड और निकालो इसका, तो इसका magnitude B one cross B two का मैग्नीट्यूड और निकाल लो, तो वो आ जाएगा sixty four plus sixty four plus sixteen का रूट, तो ये हो जाएगा Root one forty four twelve हो जाएगा। तो डिस्टेंस दी हुआ, दिया हुआ है ऑलरेडी आपको नाइन, तो नाइन बराबर आ जाएगा दिस वेक्टर ये रहा का डॉट ये रहा, इन दोनों का डॉट करो तो alpha plus four into eight, तो क्या हो जाएगा eight alpha plus thirty two plus sixteen plus twelve upon twelve, तो ये हो जाएगा one zero eight, eight alpha plus ये कितना हो जाएगा फोर्टी एट फिफ्टी सिक्सटी, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी एट एट अल्फा, तो alpha will be equal to forty eight by eight six, तो अल्फा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी कितनी आ जाएगी सिक्स। तो हमसे पूछा था अल्फा की वैल्यू कितनी होगी, तो अल्फा की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। तो उम्मीद करता हूं आज के कराए गए जेईई मेंस में आए सभी क्वेश्चन जो हैं वो आपको समझ में जरूर आए होंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।